नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। bihar में त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव का दौर चल रहा है और ऐसे में तीन चरणों के मतदान को संपन्न करा दिया गया है और परिणाम भी जनता के सामने आ गए हैं। बता दें कि राज्य निर्वाचन आयोग की तरफ से पूरी तरीके से कमर कस ली गई है कि पंचायत चुनाव पूरी तरीके से शांतिपूर्ण और सफलतापूर्ण तरीके से संपन्न कराया जाए। पंचायत चुनाव के दौरान कहीं से भी कोई गड़बड़ी या चूक ना हो। राज्य निर्वाचन आयोग पंचायत चुनाव को लेकर बिल्कुल भी हर संभव प्रयास कर रहा है। भारी संख्या में पुलिस बलों की तैनाती की जा रही है। पंचायत चुनाव के दौरान चेक पोस्ट बनाए जा रहे हैं और हर संभव प्रयास किए जा रहे हैं कि पंचायत चुनाव शांतिपूर्ण तरीके से संपन्न कराया जाए। ऐसे में अब राज्य निर्वाचन आयोग ने एक अहम फैसला लिया है। राज्य निर्वाचन आयोग ने एक बड़ा कदम लेते हुए अपने वैसे अधिकारियों और कर्मचारियों पर शिकंजा कसने का आदेश जारी किया है, जिनकी वजह से परिणाम या मतगणना के दौरान जो चूक हुई है या फिर उनकी ढिलाई की वजह से परिणाम और मतगणना के दौरान गड़बड़ी हुई है। बता दें कि bihar में पंचायत चुनाव हो रहे हैं, तीन चरणों का चुनाव संपन्न हो चुका है, लेकिन चुनाव परिणाम में कई जगहों से गड़बड़ी की शिकायत मिल रही है। इसके बाद राज्य निर्वाचन आयोग ने सख्त रुख अपनाया है। आयोग ने वैसे अधिकारियों, कर्मियों पर केस दर्ज कर गिरफ्तार करने का आदेश दिया है। राज्य निर्वाचन आयोग के सचिव ने बेगूसराय के डीएम को पत्र लिखा है। आयोग ने कहा है कि पंचायत चुनाव में मतदान के बाद मतों की गणना के समय परिणाम को ऑनलाइन एंट्री किए जाने का प्रावधान है। मतदान केंद्रों तथा अभ्यर्थियों से संबंधित मतों का विवरण ऑनलाइन एंट्री करने एवं मिलान कर यह सुनिश्चित करना है कि डाटा सभी तरीके से सही हो। फाइनलाइज बटन दबाकर मतगणना परिणाम को संरक्षित किया जाना है, लेकिन कुछ अधिकारियों एवं कर्मियों द्वारा मतगणना जैसे संवेदनशील मुद्दे को नजरअंदाज करते हुए मतगणना परिणाम की पूरी एंट्री ऑनलाइन किए बिना ही फाइनलाइज किया जा रहा है। यह गंभीर लापरवाही है। आयोग ने अपने आदेश में कहा है कि ऐसे में संबंधित अधिकारियों एवं कर्मियों से स्पष्टीकरण एवं संबंधित डाटा एंट्री ऑपरेटर, संबंधित पदाधिकारी जिन्हें मिलान कर हस्ताक्षर करना था तथा संबंधित मतगणना हॉल के सहायक निर्वाचित पदाधिकारी पर सुसंगत धाराओं के तहत तुरंत एफआईआर दर्ज करें। राज्य निर्वाचन आयोग ने केस दर्ज कर उन्हें गिरफ्तार करने के साथ आयोग को सूचित करने को भी कहा है। इसके साथ ही निर्वाचित पदाधिकारी से भी स्पष्टीकरण पूछने और भूमिका की जांच करने का निर्देश जारी किया गया है। बता दें कि राज्य निर्वाचन आयोग की तरफ से उन अधिकारियों और कर्मचारियों पर केस दर, केस दर्ज कर गिरफ्तारी करने का आदेश जारी हुआ है जो कर्मचारी और अधिकारी मतगणना के दौरान गड़बड़ी कर रहे हैं, वो चूक कर रहे हैं। बता दें कि मतगणना के दौरान जो परिणाम है उनको ऑनलाइन फाइनलाइज किया जा रहा है और ऑनलाइन फाइनलाइजेशन का बटन दबाकर मतों को संरक्षित किया जाना है, लेकिन कई कर्मचारी, कई अधिकारी ऐसे हैं जो ऐसी प्रक्रिया नहीं कर रहे हैं और ये बेहद गंभीर लापरवाही है। ऐसे में राज्य निर्वाचन आयोग ने ये अहम फैसला लिया है और उन पर शिकंजा कसा है। बता दें कि bihar में होने वाले त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव को कुल 11 चरणों में संपन्न कराया जाना है और आखिरी चरण 12 दिसंबर को संपन्न कराया जाएगा। पंचायत चुनाव में बस इतना ही। अन्य कई अपडेट्स के लिए हमारे साथ जुड़े रहे News4Nation में। नमस्कार।